वो आउटस्टैंडिंग कैच ने india से गोल्ड मेडल छीन लिया। ये हरमनप्रीत की विकेट थी, पैडल खेलने गई और आउट हो गई हरमन। आउटस्टैंडिंग कैच पकड़ा था और यहीं से गोल्ड जो है वो india के हाथ से निकल गया, क्योंकि यहाँ पे जो सिचुएशन थी ना वो बिल्कुल कंट्रोल में थी india के, और इसीलिए ये चेहरे कुछ इस तरीके से हैं। लेकिन गोल्ड मेडल नहीं, लेकिन Silver Medal जरूर आ गया है भाई। और australia को इसलिए थोड़ा मुश्किल बोला जाता है कि इनको जब तक हरा ना लो तब तक आप बिलीव मत करो। हरमनप्रीत कौर की इतनी आउटस्टैंडिंग बैटिंग के बावजूद india जो है वो मैच हार गया। हालांकि मुझे लगता है आखिरी में अगर दीप्ति भी नोट आउट रह जाती तो हम ये मैच ले जाते निकाल के, क्योंकि जब दीप्ति आउट हुई करीब करीब हमें कितने आ, दस बॉल में तेरह रन चाहिए थे, तो ये ये सिचुएशन आ गई थी। लेकिन india नौ रन से मैच हार गया। और जब जेमी का विकेट गिरा वहां पे आप अगर देखो तो थर्टी थ्री बॉल्स थे, चौवालीस रन थे, बहुत सिचुएशन हमारे बिल्कुल हाथ में थी, कंट्रोल में थी। लेकिन उसके बाद जिस तरीके से जेमी बोल्ड हुई, जेमी के बोल्ड होने के बाद साथ की साथ फिर हरमनप्रीत का विकेट मिल गया, और हरमनप्रीत के विकेट मिलने के बाद वो फिर वो जो स्नेह राणा का रनआउट था, वो वही मैंने कहा था कि अगर इस तरीके के रनआउट वगैरह ना हुए तो india मैच ले जाएगा निकाल के, क्योंकि सिचुएशन कुछ इस तरीके से थी कि पंद्रह पे बाईस चाहिए, बाईस पे अट्ठाईस चाहिए, ये वाली सिचुएशन चल रही थी। क्योंकि हमने आखिरी में चौदह ओवर चौदह ओवर जब खत्म हो चुके थे, वहां पे अगर आप देखें छत्तीस बॉल में पचास रन चाहिए थे india को, और सिर्फ दो ही विकेटें गई थी, और दो विकेटें हमारी ऊपर ही निकल गई थी, बड़ी जल्दी हमारी दो विकेटें निकल गई थी। अगर आप देखो बाईस रन पे दो आउट हो गए थे, फिर उसके बाद नाइन्टी रन की पार्टनरशिप लगी। पर चलिए वेल डन, गोल्ड नहीं लेकिन Silver Medal india का आ गया है भाई क्रिकेट में, और ये भी एक बड़ी अचीवमेंट है I think. But yes, heart break जरूर हुआ है। आप जेमी को देखें, वो इंजरी के बावजूद खेली है। और तानिया भाटिया की इंजरी, तानिया भाटिया की इंजरी हुई, उसको गर्दन पे बॉल लगी, फिर उसकी जगह पे आप जो वो लड़की दूसरी भाटिया है, यस्तिका भाटिया, उसको लेके आए सब्स्टिट्यूट के तौर पे, और उसको नीचे ही, क्योंकि बैटिंग आप उसको उतना ही वो कुछ रूल्स हैं कि आप उसको वेट करा के बैटिंग कराएंगे टाइप कुछ ऐसा था। लेकिन यार ये जो कैच है ना, इसने india से गोल्ड मेडल छीन लिया, आप माने या ना माने। और नीचे अगर एंड में देखूं मैं सेकंड लास्ट ओवर में, वहां पे दीप्ति दीप्ति शर्मा का जो विकेट गया, ये दो चीज़ें थी जहां से मैं मानता हूं कि india के हाथ से गोल्ड चला गया, और अब हमें Silver Medal जरूर मिलेगा। लेकिन india बहुत अच्छा खेली, वुमेन्स टीम बहुत अच्छा खेली, कमाल खेली, लेकिन australia ये है यार, इन्होंने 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 ना पूरे वर्ल्ड में धाक लगाई हुई है। लेकिन अभी इसको छोटा रखते हैं, लाइव आ रहा हूं मैं फटाफट। Thank you so much.
नहीं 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 नहीं, बस बस बस, अरे नहीं भाई।